आप सभी का स्वागत है इस चैनल पे। ये वीडियो मैं बहुत सोच समझ के बना रहा हूँ, इसके पीछे क्या है आप अपने आप समझ जाएंगे। सैंतीस लाख लोगों ने यूपी पीईटी का फॉर्म भरा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं सैंतीस लाख लोग बेरोजगार हैं। तो हर वो आदमी जो इस वीडियो को देख रहा है, प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर करिएगा और चाहिएगा तो लाइक भी कर दीजिएगा, क्योंकि देखिए सैंतीस लाख लोग पेपर दे रहे हैं। इस वीडियो के माध्यम से मैं सिर्फ ये रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूँ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सर से और UPSSSC के आयोग से भी कि देखिए इतने लोग पेपर दे रहे हैं, अगर इसके बाद पेपर आउट हो जाता है तो ये बहुत ही गलत बात होगी। और इससे क्या होता है जानते हैं, इससे चोरों का मन बढ़ता है, वो और नकल करते हैं और नकल कराते हैं। इसलिए मेरी एक रिक्वेस्ट है, देखिए बच्चा मेहनत करे, पूरी मेहनत करके फेल हो जाए वो एक अलग बात है, लेकिन वो मेहनत करे लेकिन उसके साथ एक चोर आदमी पास कर जाए एग्ज़ाम, तो ये गलत बात है। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, अगर कोई भी आदमी जो UPSSSC का है, मुझे पता है कि इसमें मेरे खुद के ही कई सारे दोस्त हैं, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप सभी कृपया इस चीज़ को इंश्योर करें कि इस एग्ज़ाम में नकल ना हो, क्योंकि देखिए एक नकल से क्या होता है, बहुत लोग डिमोरलाइज होते हैं। और आप सभी कृपया इस वीडियो को शेयर करिए ताकि ये समझ में आ जाए कि जो हरकतें लेखपाल एग्ज़ाम में पंद्रह हज़ार लोगों ने की, अगर पंद्रह हज़ार सस्पेक्ट हैं तो उन पंद्रह हज़ार को ताउम्र कभी एग्ज़ाम ना देने दिया जाए। मेरी यही रिक्वेस्ट है लेखपाल एग्ज़ाम में, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। एक या तो जो जो इन्वॉल्व हैं इस एग्ज़ाम में उन सभी को ऐसी सज़ा दी जाए, यही इकलौती सज़ा है कि पूरे जीवन में वो दोबारा एग्ज़ाम ना दे पाएँ। एक दो साल से कभी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। गलतियों की मुझे पता है कि चीज़ें स्ट्रिक्ट डिसीज़न लेने से सुधरती हैं, तो मेरा यही कहना है अगर कोई चीटिंग कर रहा हो और उसको सस्पेक्ट हो और वो पकड़ लिया जाए तो उसको हमेशा के लिए डिबार कर दिया जाए UPSSSC के किसी भी एग्ज़ाम से। ये ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इससे लोगों को क्या होता है जानते हैं, लोगों को एक संतुष्टि मिलती है कि भाई इतना बड़े एग्ज़ाम में नकल हुआ, अगर पेपर कैंसिल हो पाए तो दोबारा ज़रूर कराना चाहिए एग्ज़ाम को, अगर नहीं हो पा रहा है इन केस या ऐसा सिचुएशन नहीं है कि पेपर कैंसिल हो, तो कृपया उन लोगों के खिलाफ ऐसी कार्रवाई हो कि दोबारा वो जीवन में कभी एग्ज़ाम ना दे पाएँ। और यही मेरी रिक्वेस्ट है कि आगे होने वाले एग्ज़ाम के लिए ना ये एक नज़ीर पेश करता है। सैंतीस लाख लोगों ने पेपर दिया है, इतने दूर दूर सेंटर गया है, अब अगर इस एग्ज़ाम में नकल हो जाती है तो ये बहुत गंभीर विषय होगा। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि इस बारे में कोई भी लड़का जो ऐसा सोच रहा है बिल्कुल भी ना सोचे, कृपया अपना एग्ज़ाम दे और पूरा दम लगा के अपना एग्ज़ाम दे। Best of luck for your all exams. मेरी यही रिक्वेस्ट है सीएम सर से और UPSSSC से कि कृपया एग्ज़ाम में नकल को ना होने दिया जाए। इसके अलावा देखिए हम कुछ न कुछ चीज़ें बाहर से ज़रूर सीखते हैं। बिहार में ना पांच ऑप्शन का सिस्टम है। यहाँ पे क्या होता है, ऑप्शन का सिस्टम सिर्फ चार है, चार ही ऑप्शन रहते हैं। उसके क्या दिक्कत होती है, उसकी वजह से सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि आम तौर पे चार से पाँच क्वेश्चन तो गलत ही हो जाते हैं। अब वो गलत होने के बाद अगर एक क्वेश्चन मान लिया आपने अटेम्प्ट किया और वो क्वेश्चन हट गया, तो एक एक क्वेश्चन से फ़र्क पड़ता है। जब फाइट होना दांत काटे जब फाइट होती है तो एक एक क्वेश्चन बहुत फ़र्क डालता है। ऐसे में अगर क्वेश्चन हट जाए तो नुकसान उन लोगों का ज़्यादा हो जाता है जो लोग एकदम जीत के करीब थे। इसलिए बहुत बेहतर, जैसे कि मैं जानता हूँ बिहार का जो पेपर, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि कोई सही है कि गलत है, लेकिन बिहार में जो एग्ज़ाम होता है उसकी एक अच्छी बात है, वहाँ पांच ऑप्शन देते हैं। पांच ऑप्शन देने में लास्ट वाला क्या होता है, पांचवा ऑप्शन होता है केवल एक से ज़्यादा सही या कोई भी नहीं सही। इससे क्या होता है, कोई भी क्वेश्चन कैंसिल नहीं होता और नुकसान कम होता है। आपका कोई क्वेश्चन गलत भी हो रहा है तो भी वो पांचवें ऑप्शन में ही जाएगा। ये चीज़ों को ज़रूर इनकॉ कोई अच्छी चीज़ हो रही हो ना तो उसको ज़रूर इनकॉपरेट करना चाहिए। एक बार फिर से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। कृपया इस मैसेज को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए, ताकि हर वो आदमी डर जाए जो सोच रहा है और नकल करने की। हर आदमी के मन में डर होना चाहिए अगर वो गलत काम कर रहा है तो। और मुझे पता है अगर ये वीडियो सही आदमी तक पहुंच गई तो ऐसा डिसीज़न और ऐसा स्ट्रिक्ट एक्शन लेने के लिए वो जाने जाते हैं जो कि वो ले ही लेंगे। Thank you so much.